हेलो दोस्तों, आप सभी का हमारे YouTube channel knowledge all about में स्वागत है। मैं हूं श्रवण पटवा। दोस्तों, आज के इस वीडियो में घर बैठे कैसे पता करें कि Aadhar card से कौन सा मोबाइल नंबर जुड़ा है। वर्तमान समय में Aadhar card सबसे ज़रूरी दस्तावेज बन गया है। सभी काम काजों के लिए वर्तमान समय में आधार का इस्तेमाल किया जाता है। कई बार देखा गया है कि हमारे पास एक से अधिक मोबाइल नंबर होते हैं और हम भूल जाते हैं कि हमारे आधार में कौन सा मोबाइल नंबर जुड़ा हुआ है। तो ऐसे में परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। हम आपको बताने वाले हैं सरल तरीके जिसके माध्यम से आप मात्र एक मिनट में पता कर सकते हैं कि आपके आधार से कौन सा मोबाइल नंबर जुड़ा है। इसके साथ ही आज का यह वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, आप अपने मोबाइल और कंप्यूटर के ब्राउज़र को ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद आपको गूगल के सर्च बॉक्स में UIDAI type करना होता है। टाइप करने के बाद आपको टॉप में ऑफिशियल वेबसाइट दिखेगा Aadhar card का, उस पर आपको क्लिक करना है। दोस्तों, यदि आप इसको मोबाइल से कर मोबाइल से ओपन करना है, चेक करना है, तो आपको मोबाइल के गूगल क्रोम ब्राउज़र को ओपन करना है। ओपन करने के बाद आप राइट साइड के टॉप में तीन डॉट बिंदु दिखाई देगा, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको इस प्रकार का इंटरफेस दिखाई देगा, जिसमें आपको एड टू होम उस स्क्रीन के नीचे डेस्कटॉप साइट को इनेबल करना होता है। इनेबल करने के बाद आपके मोबाइल में जो इंटरनेट का पेज ओपन होता है वह स्पष्ट और डेस्कटॉप साइट में ओपन होता है। उसको आप जूम करके आसानी से किसी भी पेज को एक्सेस कर सकते हैं और फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। इस प्रकार मैं आपको पीसी में बता रहा हूँ कि माई आधार पे क्लिक करना है। माई आधार पे क्लिक करने के बाद आपको ऊपर में जो get Aadhaar update your Aadhaar दिखाई दे रहा है, उसमें आपको आधार सर्विसेज पे जाना है। तीसरे नंबर पे, तीसरे नंबर के आधार सर्विस के नीचे जो Verify an Aadhaar शो कर रहा है उस पर आपको क्लिक करना है। दोस्तों, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, जिससे आप आसानी से चेक कर पाएंगे तुरंत। इस प्रकार का इंटरफेस आपको दिखाई देगा, जिसमें आपको वेरीफाई आधार, यहाँ पे 12 डिजिट का आधार नंबर डालना है। उसके नीचे कैप्चर दिया है साइड में, इसको आपको क्लिक करना है। यदि आपको कैप्चर यहाँ से अच्छे से समझ नहीं आता है तो इसको आप इस तरह से रिफ्रेश बटन पर क्लिक करके दूसरा कैप्चर भी प्राप्त करके यहाँ पे आप डाल सकते हैं। तो इस प्रकार मैं आपको यहाँ पे फिलअप करके दिखा रहा हूँ।
इस प्रकार आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आधार नंबर शो करेगा। आधार नंबर शो करने के बाद हाँ, प्रोसेस टू आधार नंबर और कैप्चर कोड को डालने के बाद प्रोसेस टू वेरीफाई पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपको जो है इस प्रकार का इंटरफेस दिखाई देगा, जिसमें आधार वेरिफिकेशन कंप्लीटेड ऐसा एक मैसेज दिखाई देगा। उसके नीचे आधार नंबर आपका शो करेगा। उसके नीचे जो है एज, जेंडर, स्टेट और मोबाइल नंबर शो करेगा। दोस्तों, आपके आधार में जो मोबाइल नंबर ऐड होगा उसका लास्ट का थ्री डिजिट यहाँ पे शो करेगा। इससे आप जान पाएंगे कि आपका कौन सा मोबाइल नंबर जुड़ा हुआ है। और यहाँ पे एक से अधिक लोगों का यदि चेक करना है तो वेरीफाई अनदर आधार पे क्लिक करके फिर से आपका आधार नंबर और कैप्चर कोड और प्रोसेस टू वेरीफाई वाला वेरीफाई आधार वाला इंटरफेस ओपन हो जाएगा। तो इस प्रकार दोस्तों आप आसानी से एक मिनट से भी कम समय में अपने आधार में कौन सा मोबाइल नंबर जुड़ा हुआ है यह आप पता कर पाएंगे। दोस्तों, यह वीडियो आपको कैसा लगा, वीडियो को लाइक करें। साथ ही जो लोग मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं वे लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी क्लिक कर लें, ताकि हमारे द्वारा दी गई हर इस तरह की नोटिफिकेशन आपको जल्द मिलती रहे। Thanks for watching.